दोस्तों आप सभी का स्वागत है Tech Akrar YouTube channel पे। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि hdfc bank में आपका अकाउंट है, hdfc bank का mobile banking बिना debit card के आप कैसे एक्टिवेट करेंगे। आपके पास debit card नहीं है तो आप कैसे mobile banking को यूज करेंगे और रजिस्टर करेंगे, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी लाइव प्रूफ के साथ बताएंगे। Tech Akrar YouTube channel पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको HDFC mobile banking application को आपको प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना होगा। आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको बताया जाता है कि आपके पास कस्टमर आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड आपके पास नहीं है और आपके पास पासबुक बस है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर देख सकते हैं फॉरगेट का ऑप्शन दिख रहा है, फॉरगेट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना होगा। आपकी जो भी आपका पासबुक है, पासबुक पर आपका कस्टमर आईडी आपको मिल जाता है। कस्टमर आईडी यहाँ पर इंटर करके कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पर अपना कस्टमर आईडी इंटर करके यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ईमेल, एसएमएस, ईमेल या तो आपके पास debit card है तो debit card आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमारे पास जो भी hdfc bank का debit card नहीं है तो हम ईमेल पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर जो भी कैप्चा आपको यहाँ पर दिखाए गए हैं उसी कैप्चे को आपको सेम ही आपको इंटर कर देना होगा। जैसे कि कैपिटल में है या तो जो भी है आपको यहाँ पर इंटर कर दीजिएगा। तो हमने अपना कैप्चे को इंटर करके कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर बोला जाएगा आपके hdfc bank में रजिस्टर मोबाइल नंबर है, जो मोबाइल नंबर आपको इंटर करके कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते हैं। जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके ईमेल आईडी जो भी आपके मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर पर आपको टी पिन आएगा और आपकी जो आपके ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी पर आपको टी पिन आएगा। तो पूरे आपको ईमेल आईडी वाला ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना होगा, मोबाइल वाला फर्स्ट में आपको इंटर करके कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। दोस्तों आपको अपना टी पिन इंटर करके कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। जैसे आप कंटिन्यू पर आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर न्यू, न्यू पासवर्ड आपको बनाना होगा। जैसे कि आपको अपना पासवर्ड यहाँ पर बना लीजिएगा अपने हिसाब से, रिकन्फर्म आपको पासवर्ड को करना होगा। दोस्तों आपको पासवर्ड आपको कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं, हमारा पासवर्ड एकदम स्ट्रॉन्ग है और यहाँ पर देख सकते हैं कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा। आप देख सकते हैं कि आपका जो पासवर्ड है, आप mobile banking का पासवर्ड सक्सेसफुली आपने चेंज यानी अपना क्रिएट कर लिया है। आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको HDFC bank की तरफ से कंग्रेचुलेसन का मैसेज भी आ चुका है। डन पे क्लिक कीजिएगा। आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको कस्टमर आईडी और जो पासवर्ड आपने बनाया है यहाँ पर इंटर करके लॉगिन पर क्लिक कीजिएगा। दोस्तों हमने यहाँ पर अपना कस्टमर आईडी पासवर्ड जो बनाए थे यहाँ पर इंटर करके लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन पर आप क्लिक करेंगे आपका जो HDFC mobile banking है यहाँ पर लॉगिन हो रहा है। आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। आप देख सकते हैं कि आप HDFC mobile banking को लॉगिन कर लिए हैं। यहाँ पर आपके अकाउंट डिटेल का जो भी बैलेंस है यहाँ पर शो हो रहा है और यहाँ पर देख सकते हैं आपको पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आप यहाँ पर बिल रिचार्ज, मनी ट्रांसफ़र, आप यूपीआई, वर्चुअल यूपीआई कैसे एक्टिवेट करें, पूरी डिटेल आपको यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और Tech Akrar चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए ठीक है, बाय, थैंक यू.